Interpolation में हमने दो तरह के इंटरपोलेशन पढ़े थे, इंटरपोलेशन विद इक्वल इंटरवल और एक पढ़ा था इंटरपोलेशन विद अनइक्वल इंटरवल। आज इंटरपोलेशन को आगे चलते हैं इसमें, और उसमें आता है सेंट्रल इंटरपोलेशन। जब कुछ डाटा दिए गए हैं एक्स और वाई के, तो मध्य के मानों के नज़दीक को इंटरपोलेशन ज्ञात करवाया गया है, तो सेंट्रल इंटरपोलेशन के फॉर्मूलों से वो ज़्यादा सटीक प्राप्त होता है। तो इसलिए सेंट्रल इंटरपोलेशन आज से शुरू करते हैं। इसमें दो तरह के ऑपरेटर अपने को और पढ़ने हैं। एक तो आता है शेपर्ड ऑपरेटर डेल, इसको इसकी डेफिनेशन देखते हैं। डेल एफ एक्स इक्वल होता है ई की power half F X minus E की power minus half F X. तो इसको लिख सकते हैं डेल को ई की पावर हाफ माइनस ई की power minus half F X, या अपन कहें डेल इक्वलेंट टू डेल समरूप होता है ई की पावर हाफ माइनस ई की पावर माइनस हाफ के। क्योंकि केवल ऑपरेटर के बारे में लगा गया है इसलिए समरूपता का चिन्ह अपन लगाएंगे, और अगर इसके आगे ऑपरेटर लग रहा है, एफ एक्स लग रहा है, तो इक्वल का निशान लगाते हैं। तो डेल की परिभाषा नंबर एक में जो लिखी हुई है, ई की पावर हाफ, ई यहाँ पर शिफ्ट ऑपरेटर है, जिसमें एफ एक्स फलन पर अगर शिफ्ट ऑपरेटर ई लगाते हैं तो एक कदम आगे बढ़ जाता है, ई एफ एक्स का मान एफ एक्स प्लस एच हो जाता है। ये अपन ने पुराने टॉपिक्स में पढ़ा है। तो ई वही है, शिफ्ट ऑपरेटर है यहाँ पर ई का मान। तो डेल का अब ये जो डेफिनेशन से अपन ने पढ़ा है इसको दूसरे रूपों में भी लिखा जा सकता है। तो डेल समरूप होता है ई की पावर माइनस हाफ, अगर कॉमन ले लें तो ये ब्रैकेट में बचा ई माइनस आई, तो ई की power minus half E minus I समरूप होता है डेल के अग्रांतर के। ये अपन ने उसमें पढ़ा था समान अंतराल द्वारा अंतर्वेशन, जब ये सारे ऑपरेटर्स पढ़े थे अपन ने, शिफ्ट ऑपरेटर, अग्रांतर, फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर डेल पढ़ा था, बैकवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर उल्टा डेल पढ़ा था, और आइडेंटिटी ऑपरेटर आई पढ़ा था। तो वो यहाँ पर काम में ले रहे हैं। तो ई की पावर माइनस हाफ कॉमन लेते ई माइनस आई बचा, और ई माइनस आई समरूप होता है डेल के। तो ये जो शेपर्ड ऑपरेटर है डेल, ये लिखा जा सकता है ई की पावर माइनस हाफ अग्रांतर डेल के। इसी प्रकार अगर ई की पावर माइनस हाफ की जगह ई की पावर हाफ अपन बाहर ले लें तो ये हो गया one minus E inverse, I minus E inverse कहते हैं। तो ई की power half I minus E inverse होता है पश्चांतर के, तो ये हो गया ई की पावर माइनस ई की पावर हाफ पश्चांतर डेल। तो इस तरह से डेल को अपन इस तरह भी लिख सकते हैं, अगर पुराने संकारकों में लिखना है तो ई की पावर माइनस हाफ अग्रांतर, और या लिखें ई की पावर हाफ पश्चांतर से। अब एक दूसरा ऑपरेटर आता है शिफ्ट ऑपरेटर म्यू।
सॉरी एवरेज ऑपरेटर म्यू, ये औसत संकारक कहलाता है म्यू। तो म्यू एफ एक्स का मान होता है ई की पावर हाफ प्लस ई की पावर माइनस हाफ बटे दो, दोनों का औसत लिया है अपन ने, इसलिए दो का भाग लगाया एफ एक्स। तो ये कहलाता है औसत संकारक। इसकी डेफिनेशन अगर अपन देखें तो डेफिनेशन में हो गया mu is identical to e की पावर हाफ प्लस ई की power minus half by two, mu समरूपता है। ये अपने को इसकी डेफिनेशन जो दो नंबर पे लगाई गई है इसको ध्यान रखना है। इनसे कुछ आपस में इनका संबंध भी निकाला जा सकता है कि आपसे एग्जाम में पूछ लेता है कि म्यू और डेल एवरेज ऑपरेटर और शेपर्ड ऑपरेटर में क्या संबंध है। तो उस संबंध को अपन यहाँ पर इस्टेब्लिश कर रहे हैं। म्यू स्क्वायर एफ एक्स का मान देखें तो म्यू स्क्वायर एफ एक्स होगा म्यू चूँकि ई की पावर हाफ प्लस ई की पावर माइनस हाफ बटे दो है तो इसका स्क्वायर कर दिया तो ये होल स्क्वायर लग गया, बटे चार आ गया। होल स्क्वायर जो ई की पावर हाफ माइनस ई की पावर माइनस हाफ का होल स्क्वायर है इसको लिख सकते हैं ई की पावर हाफ माइनस ई की पावर माइनस हाफ का होल स्क्वायर प्लस चार। तो एक बटे चार ई की पावर हाफ माइनस ई की पावर माइनस हाफ तो डेल होती है, तो डेल स्क्वायर प्लस चार बन गया। इसलिए म्यू स्क्वायर समरूप है I plus del square by four के। तो ये दोनों में संबंध है शेपर्ड संकारक और एवरेज ऑपरेटर में, ये कई बार पूछ लेता है। ऐसी एक रिलेशन और भी है इसमें आपस का कि प्रूव करिए कि म्यू डेल एफ एक्स का मान हाफ अग्रांतर प्लस पश्चांतर एफ एक्स के है। ये प्रूफ कई बार आ जाता है, अपने को पता भी होना चाहिए, इजीली अपन इसको इस्टेब्लिश कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं। तो mu del is identical to one upon two e की, दोनों की डेफिनेशन रख दी, ई की पावर हाफ प्लस ई की power minus half by two तो म्यू है, और डेल है ई की पावर हाफ माइनस ई की पावर माइनस हाफ। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी का मान हो गया A mine A square minus B square, तो ये हो गया one upon half E minus E inverse. इसमें ई इनवर्स को वन अपॉन ई लिखें अगर अपन इसमें, तो ये आ गया E square minus I over E, तो half E square minus I हो गया ई प्लस आई और ई माइनस आई, ये इसमें लिखा हुआ है अपॉन ई। इसको आगे चलते हैं तो ये बन गया म्यू डेल एफ एक्स आ गया हाफ ई माइनस आई, तो अपने को मालूम है डेल होता है, डेल के समरूप होता है ई माइनस आई, और ये ई प्लस आई है, इसमें से अगर अपन नीचे वाले ई का भाग लगाएं तो वन प्लस ई इनवर्स हो गया एफ एक्स। तो ये आ गया, डेल को दोनों से मल्टीप्लाई कर दिया तो del plus del E inverse F x, तो mu del F x is equal to one upon two अग्रांतर प्लस डेल ई इनवर्स होता है पश्चांतर के इक्वल, ये अपन ने पहले पढ़ा है। तो ये एफ एक्स आ गया क्योंकि ई माइनस आई डेल के समरूप होता है और ई माइनस आई ई है डेल इंटू ई इनवर्स होता है पश्चांतर के। तो इससे प्रूव हो गया कि mu del equal to one upon two अग्रांतर plus पश्चांतर, ये एक रिलेशन है जो नए ऑपरेटर अपन ने पढ़े हैं और पुराने ऑपरेटर दोनों के बीच में क्या रिलेशन होता है। तो इस तरह के रिलेशंस और भी बनाए जा सकते हैं, प्रूव किए जा सकते हैं। तो इस तरह के रिलेशन में अपन दोनों की डेफिनेशन रख के जो भी पूछेगा इसमें उनको आसानी से प्रूव कर सकते हैं। तो कुछ क्वेश्चंस आएंगे इनके अलग-अलग रिलेशन में किस तरह से आते हैं, उनको अपन इस तरह से कर लेंगे पूरा। अब चूँकि अपन central difference, central interpolation formula पढ़ रहे हैं तो डिफरेंस टेबल इसमें भी चाहिएगी कि डिफरेंस टेबल कैसे वर्क करेगी, क्योंकि इसमें जो फार्मूले अपने को पढ़ने होंगे बेसिकली चार फार्मूले पढ़ने हैं। गॉस के दो फार्मूले हैं, गॉस फॉरवर्ड इंटरपोलेशन और बैकवर्ड इंटरपोलेशन, तीसरा स्टर्लिंग और बेसल। तो ये फार्मूले में हर एक फार्मूलों में अपने को डिफरेंस टेबल चाहिएगी। तो डिफरेंस टेबल जैसी बनाते आए हैं उसको बनाए अपने को वैसे ही बनाना है। इसमें सारे जो डिफरेंसेस निकालेंगे, अग्रांतर निकालेंगे, वो बहुत सावधानी से ठीक बीच में लिखने। अगर ज़रा भी ऊपर नीचे लिख दिए तो जो सेंट्रल लाइन बनाएंगे उससे वो वेरिएट कर जाएगी और अपन गलत मान अपने फॉर्मूलों में रख देंगे तो वो गलत हो जाएगा आंसर। तो इसमें आर्गूमेंट दे रखे हैं, चूँकि इक्वल इंटरवल के ही रहेंगे सारे आर्गूमेंट, तो यहाँ पर एक्स ज़ीरो अपन बीच वाले मान जिसको अपन सेंटर पॉइंट मानेंगे उसको एक्स ज़ीरो कहेंगे, ऊपर वाली वैल्यू एक्स माइनस वन होगी, एक्स माइनस टू होगी, एक्स माइनस थ्री होगी, नीचे वाली वैल्यू एक्स ज़ीरो के एक्स वन होगी, एक्स टू होगी, एक्स थ्री होगी। चूँकि u x minus x zero upon h होता है तो यू की वैल्यू इसके सामने अपन लिखेंगे तो एक्स ज़ीरो के सामने यू आएगा, क्योंकि एक्स की जगह एक्स ज़ीरो रखा तो x zero minus x zero upon h, तो यू बराबर ज़ीरो आ जाएगा। ऐसे ही ये यू के मान अपन लिख देंगे, एक्स वन के अकॉर्डिंग you का मान वन होगा, एक्स टू के अकॉर्डिंग you का मान टू होगा, एक्स थ्री के अकॉर्डिंग you का मान थ्री होगा। तो ये सारे मान लिखेंगे। एंट्री अपने को दी गई होगी, जो भी वैल्यू दी गई है वो अपन जैसी दी गई है उनको लिख लेंगे। सेंट्रल लाइन खींचने के लिए अपन सेंट्रल पॉइंट निर्धारित करते हैं, तो वो अपने को निर्धारित करना पड़ेगा। एक्स ज़ीरो कौन सा पॉइंट लिया है, यू जिस पर ज़ीरो होगा तो वो सेंट्रल लाइन अपने को बनानी होगी। तो जो केंद्र के आसपास के मान अंतर्वेशन में पूछे जाते हैं तो उसको देखते हुए ही सेंटर लाइन अपन बनाएंगे कि सेंटर पॉइंट कौन सा लें, उसी के अकॉर्डिंग सेंटर लाइन बनाएंगे। अब अग्रांतर जैसे अपन निकालते आए हैं, आगे वाले मान में से पीछे वाला मान घटा दो, पहले वाला मान घटा दो, तो ये पहले अग्रांतर सारे अपन ने निकाल लिए। अब ये ऊपर ही ऊपर वाला अग्रांतर डेल वाई माइनस थ्री है तो अपने को मालूम है, क्योंकि वाई माइनस थ्री के सारे अग्रांतर इस तिरछी लाइन पर ही पड़े होते हैं। ऐसे ही वाई माइनस टू के सारे अग्रांतर इसी लाइन पर होते हैं, इन तिरछी लाइनों पे होते हैं, अपने को मालूम है। जैसे वाई वन के सारे अग्रांतर इस तिरछी लाइन पर होंगे, तो ये अपने को मालूम है। तो सारे अग्रांतर अपन जैसे निकालते हैं वैसे निकालेंगे, लेकिन ये पता होना चाहिए अब जब अपन ने सबस्क्रिप्ट की वैल्यू बदल दी, पहले x one x two x three था, y one y two y three था, उसकी जगह minus one minus two minus three भी है, तो फिर अपने को पता होना चाहिए कि वैल्यू क्या है। तो जैसे ये वाली value del y minus three है, ये डेल वाई माइनस टू है, ये डेल वाई माइनस वन है, ये डेल वाई ज़ीरो है, डेल वाई वन है, डेल वाई टू है। क्योंकि फॉर्मूले में जो लिखा हुआ आएगा उसके अकॉर्डिंग अपने को पता होना चाहिए वैल्यू कहाँ रखी है, कहाँ मिलेगी। ऐसे ही सेकंड डिफरेंसेस निकाल लिए, थर्ड डिफरेंसेस निकाल लिए, सारे अपन निकाल लेंगे आगे तक। अब चूँकि एक्स ज़ीरो अपना सेंटर पॉइंट है तो इसलिए ये सेंटर लाइन अपने को खींचनी पड़ेगी। तो ये सेंटर लाइन अपन बताएंगे, वो अपने को इसमें दर्शानी होगी। तो ये डॉट मैंने दिखा रखे हैं, इस डॉट से ये सेंटर लाइन आगे चलेगी, ये वाली सेंटर लाइन ठीक तरह से देख लें, इसमें दिख रहा है सेंटर लाइन। तो सेंटर लाइन पर ये अपने को देखना होगा, जैसे वाई ज़ीरो काम में आएगा, सेंटर लाइन जो होती है इसमें जैसे जो वैल्यू काम में आएंगी तो सेंटर लाइन पर वाई ज़ीरो है, इसके ऊपर नीचे के ये दोनों मान हैं, ये फिर बीच सेंटर लाइन पर वैल्यू है, ये जो आगे फॉर्मूले पड़ेंगे उन पर ये वैल्यू काम में आएंगी। तो वाई ज़ीरो, फिर ये दो मान, फिर ये एक मान, फिर ये दो मान, ये अक्सर सूत्रों में आएगा, उस समय देखेंगे तो जैसा भी आएगा। तो यहाँ पर चूँकि डिफरेंस टेबल जो फॉर्मूले अपने को चार पढ़ने उन चारों में काम में आएगी, और चार फॉर्मूले जैसे मैंने अभी बताया, एक तो गॉस फॉरवर्ड इंटरपोलेशन फार्मूला है, एक गॉस बैकवर्ड इंटरपोलेशन फार्मूला है, थर्ड स्टर्लिंग फार्मूला है और चौथा बेसल इंटरपोलेशन फार्मूला है। तो ये चारों फार्मूले अपने को पता होने चाहिए, याद होने चाहिए अच्छी तरीके से, क्योंकि अगर फार्मूला का डेरिवेशन अपने को नहीं पता और फार्मूला याद नहीं है तो फिर क्वेश्चंस नहीं हो पाएंगे। और इन ये चारों फार्मूले डेराइव होंगे Newton Gregory forward interpolation formula जो फर्स्ट चैप्टर में अपन ने पढ़ा था, उससे ये चारों फार्मूले डेराइव होंगे। तो न्यूटन ग्रेगरी सूत्र जो अपन ने पहले पढ़ा था वो अच्छी तरह से याद है तो इन्हें डेराइव कर पाएंगे, वो याद ही नहीं है तो इसका डेरिवेशन नहीं कर पाएंगे। और डेराइव करने के बाद में इन चारों को भी कंठस्थ करना है, अच्छी तरह से याद करना है। तो चार फार्मूले इस चैप्टर से पहले आपने पढ़े थे, Newton Gregory forward interpolation formula, दूसरा था Newton Gregory backward interpolation formula, तीसरा था न्यूटन डिवाइडेड डिफरेंस फार्मूला, चौथा था लाग्रांज इंटरपोलेशन फार्मूला। चार वो पढ़े थे और चार ये पढ़ने, आठ फार्मूले कुल हो गए। ये आठों फार्मूले अच्छे से याद होने चाहिए, तब अपन सारे क्वेश्चंस इस चैप्टर तक सारे कर पाएंगे। और इन्हीं की सहायता से आगे जो चैप्टर आएंगे वो इन्हीं फार्मूलों से अपन डेराइव करेंगे उनके फार्मूले। तो ये बेसिक फार्मूले हैं जिनको अपने को याद रखना है। अब इन फार्मूलों को प्रूव करने से पहले कुछ चीज़ें जो अपनी पुरानी क्लासेस में अपन ने पढ़ी हैं वो एक बार आप देख लें, क्योंकि वो पता होनी चाहिए। उनको डेरिवेशन फार्मूलों के साथ करेंगे तो फार्मूले बहुत लंबे डेराइव हो, डेरिवेशन बहुत लंबा हो जाएगा। तो ये जो दो पॉइंट मैंने लिए हैं बेसिक्स, वो आपको अच्छी तरह से प्रूव करने हैं। दो मैं बता देता हूँ, बाकी कुछ आगे क्वेश्चंस दे देते हैं, उनमें आप प्रूव करना, जिससे आगे जो फार्मूले पढ़ेंगे वो आसान हो जाएंगे।
तो इसमें जो अपन ने परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन छोटी क्लासेस में पढ़ के आए हैं, उसमें एक चीज़ अपन ने पढ़ी थी कि U C two plus U C three prove कीजिए U plus one C three के होता है। तो ये फार्मूला अपने को कोई याद नहीं होगा, लेकिन अपन एक बार प्रूव करके देख लेते हैं तो बाकी सब के लिए इसे आसानी से प्रूव कर सकेंगे। तो जैसे प्रूफ देखते हैं इसका, U C two plus U C three is equal to U plus one C three होता है, ये प्रूव करना है। तो अपन U C two plus U C three लेते हैं। तो you see to का मतलब यू यू माइनस वन बटे फैक्टोरियल दो, you see three का मतलब U U minus one U minus two बटे फैक्टोरियल तीन। इसमें अपने को मालूम है यू यू माइनस वन बटे दो कॉमन आ रहा है, तो कॉमन ले लिया तो आगे तो वन बचा और ये बचा U minus two over three. तो तीन अगर एलसीएम ले लें तो तीन प्लस यू माइनस टू तो ये you plus one बन गया, तो U plus one over six हो गया। तो एक्चुअल में ये मान आ रहा है U plus one U U minus one बटे फैक्टोरियल तीन, जिसको अपन U plus one C three लिख सकते हैं। तो U C two plus U C three is always equal. ऐसे ही मैं आपसे पूछूं U C three plus U C four किसके इक्वल होगा, तो U plus one C four के इक्वल होगा। प्रूव करके देखिए उसे, क्योंकि ये सारे फॉर्मूलों में अपने को रखने पड़ेंगे। ऐसे ही एक दूसरी बात जो आएगी अभी फॉर्मूलों में, वो है कि ये प्रूव करिए del square y minus one plus del cube y minus one होता है डेल स्क्वायर वाई ज़ीरो। तो जैसे डेल स्क्वायर वाई ज़ीरो की वैल्यू अपने को पुट करनी पड़ेगी, तो वो del square y minus one plus del cube y minus one put कर देंगे। तो वहाँ तो डायरेक्ट पुट करेंगे, लेकिन पता होना चाहिए कि ये ऐसा क्यों हुआ, उसका प्रूफ कहाँ है। तो पहले आप प्रूफ इसको देख लें, क्योंकि आगे जो अपना फॉर्मूला होगा उसमें डेल क्यूब वाई ज़ीरो भी लिखना पड़ेगा। तो इसी तरीके से अगर डेल क्यूब वाई ज़ीरो की देखें वैल्यू, तो del cube y minus one plus del four y minus one लिख दी जाएगी, लेकिन पहले इसका पता होना चाहिए कि ये चीज़ सही है। तो इसका प्रूफ देख लें, del square y minus one plus del cube y minus one की वैल्यू निकालें, तो del square y minus del square की वैल्यू लिख रहे हैं ई माइनस आई का होल स्क्वायर और डेल क्यूब की ई माइनस आई का होल क्यूब, क्योंकि डेल समरूप होता है ई माइनस आई के। होल स्क्वायर और होल क्यूब खोल दिया तो होल स्क्वायर होल, ये होल स्क्वायर रहा, ये होल क्यूब रहा, और अब y minus one e square के साथ लगा रहे हैं तो वो बना वाई वन, क्योंकि वाई माइनस वन के आगे वाली वैल्यू है वाई ज़ीरो और उससे आगे वाला मान है वाई वन, तो वाई माइनस वन को दो बार शिफ्ट करना है, ई स्क्वायर है मतलब दो बार शिफ्ट करिए तो ये वाई वन बन गया। वाई माइनस वन को एक बार शिफ्ट करिए तो ये वाई ज़ीरो बन गया, और ये आई वाई माइनस वन तो वाई माइनस वन रहेगा ही। ऐसे ही वाई माइनस वन को तीन बार शिफ्ट करिए तो y zero y one y two, तो वाई टू आ गया। तो ये वैल्यू अपन ने लिख दी, इनको ठीक करके लिख दिया तो ये बन गया y two minus two y one plus y zero. इसको लिख सकते हैं e square minus two e plus i y zero, ये प्लस कर लेना।
ये प्लस वाई ज़ीरो, तो ये ई माइनस आई का होल स्क्वायर वाई ज़ीरो मतलब डेल स्क्वायर वाई ज़ीरो हो गया। तो डेल स्क्वायर वाई ज़ीरो लिखा जा सकता है del square y minus one plus del cube y minus one. इसी तरह से डेल स्क्वायर अगर लिखना चाहें, del square y, del cube लिख दें, डेल क्यूब वाई ज़ीरो लिखना चाहें, डेल क्यूब वाई ज़ीरो बन जाएगा del cube y minus one plus del four y minus one. आगे करना है करेंगे। तो ये जो चीज़ें अभी बताई हैं इसको पहले ठीक तरह से आप करके देख लें, क्योंकि फॉर्मूलों में डायरेक्ट अप्लाई होंगी। तो आपको प्रूव करना है अब u C three plus u C four बराबर होता है u plus one C four के, करके देखिए। दूसरा इसमें करके देखना है डेल क्यूब वाई ज़ीरो होता है del cube y minus one plus del four y minus one के, ये भी प्रूव करिए। और एक आगे की और आगे की जो बात आएगी वो मैं अभी दे रहा हूँ, del four y minus one भी अगर अपन देखें तो ये होगा del four y minus two plus del five y minus two के इक्वल, इसको प्रूव करके देखें। तो आपके लिए ये तीनों चीज़ें प्रूव करने की हैं, आप प्रूव कर लें। तो नेक्स्ट क्लास में, इस लेक्चर में अपन ये चारों जो फॉर्मूले हैं, जो चार फॉर्मूले मैंने बताए थे, गॉस वाले दो, स्टर्लिंग और बेसल, इनको डिस्कस करेंगे, फिर इन पे क्वेश्चंस देखेंगे।